हमारे सही होगी शरत भी जुड़ गये हैं जो बताएंगे आपको आज के लिए ट्रीगर्स और ख़बरों वाले शर्ट कौन से हैं शरत बताईए जो बिल्कुल सबसे इस मोटर्स की बात करें तो 25% का येरों ये बेसे पे ग्रोथ आया है और लाजली इन-लाइन देखने मिला है APL Apollo Tubes के जो है लाजली वीक सेट अफ नमबर्स देखने मिले हैं जहां पे सिक्वेंशली वॉल्यूम्स में डिकलाइन आया है और यहां का रीजन ये है कि चैनल डी-स्टॉकिंग हुई है और वो anticipate कर रहे थे कि steel prices में correction देखने मिलेगा धनलक्षमी बैंक के लाजली in-line set of numbers आये हैं वहीं अगर South Indian Bank के बारे में बात करें तो double digit growth का तो आया है deposit और advances लेकिन जो कासा है वो लगबग 230 basis points year on year basis पे गिरावट देखने मिली है JTL Industries लेकिन वही पे देखे तो Q3 बहुत strong आये है सबसे highest sales देखने मिली है और जो sales growth हुई है almost 76% year on year basis पे volume growth देखने मिली है ultra tech cement के देखे जाए तो support से लेके थोड़े वीक numbers देखने मिले इंडिया sales volume 5% उपर है year on year basis पे वही coal इंडिया की बात करे तो वहाँ पे 8% का production का growth देखने मिला है तो ये तो हमने पूरा बता दिया आपको December और Q3 की updates के लेकिन कुछ stocks हैं जो खबरों के दम पे भी आज focus में रहेंगे सबसे पहले जाता है BHEL और कल जो ता स्टॉक में तेजी देखने मिली थी अब BHEL ने clarification दिया कि जो 19,000 कोड का order उनको NLC से मिला है company अभी सिफ price bid ही की है order अभी तक नहीं मिला है तो इस stock को ज़रूर radar में रखिएगा reversal देखने मिल सकता है Zomato यहाँ पे हमने चेक किया app में और यहाँ से पाया गया कि आपका जो है bill as a consumer वो बढ़ जाएगा लेकिन as a shareholder आपको जरूर रहेंगे क्योंकि यह लगबग 15 करोड रूपे जो है adjusted EBITDA हर quarter में लाएगा और annualized basis पे जो है 15% का contribute करेगा आपका consolidated EBITDA पे करनेक्स microsystem है तो market cap 900 करोड के नीचे लेकिन important बात यह है कि उनकी जो JV है उसमें लगबग 109 करोड का south central railways का order आया है railways का theme चल रहा है small cap space का भी stock है और अगर देखा जाए आपके order to market cap ratio तो यह 12-13% से जादा है तो इसलिए stock में reaction देखने मिल सकता है आखिर में SGVN भी focus में रहेगा उनको डिपम से approval आई है कि वो चार नए projects जो hydro renewable projects से भारत और नेपाल के बीच उसको start कर सकते हैं तो positive news flows भी आ रहे कुछ-कुछ power sector में और importantly Q3 updates भी आने लगे हैं शुक्रिया शरद पूरी details बताने हैं पूरा